आज मैंने दाल की दुल्हिया बनाई है। ये यूपी बिहार का बहुत ही फ़ेमस डिश है, बहुत ही टेस्टी लगता है, ऑयल फ्री होता है, पर खाने में इसका स्वाद अच्छे अच्छे डिश इसके आगे फेल हैं। इतना अच्छा लगता है ये खाने में। तो इसको बनाने के लिए मैंने एक कटोरी अरहर की दाल ली है, उसका ठीक एक भाग हम मसूर की दाल लेंगे। तो जितना भी आप अरहर की दाल लें, उसका एक तिहाई भाग आप मसूर की दाल लें। तो इन दोनों को हम एक बाउल में डाल देंगे, दो तीन पानी इसको अच्छे से धो लेंगे। तो बहुत सारे लोग इसको पूरे तरीके से अरहर की ही दाल में बनाते हैं तो अरहर की दाल में काफ़ी मिठास होती है। थोड़ा सा इसमें मसूर की दाल डाल देने से इसमें थिकनेस भी बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और यूपी बिहार में तो ये ट्रेडिशनल तरीके से केवल मसूर के ही दाल में बनाई जाती है, इसमें दूसरा कोई दाल नहीं पड़ता। पर बहुत सारे लोग मसूर की दाल में खाना नहीं पसंद करते हैं तो अरहर की दाल में बनाएँ, और लेकिन एक भाग इसमें आप मसूर की दाल ज़रूर डालें। इसको धो के मैंने कुकर में डाल दिया है तो दोनों दाल मिला के सवा कटोरी था तो मैंने इसमें पाँच कटोरी उसी कटोरी से पानी डाला है। एक चम्मच हल्दी डाला है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, दो से तीन पिंच हींग डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुकर का ढक्कन लगा के हाई फ्लेम पे इस पर दो सीटी आने देंगे। दो सीटी से ज़्यादा ना आने दें, अगर आप पानी पानी का फ़र्क होता है, बहुत जगह दो सीटी में दाल गल जाती है और बहुत जगह तीन चार सीटी में भी दाल नहीं गलती है, पर दाल को बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, नब्बे परसेंट तक दाल को पका लेना है। तो जब तक दाल में सीटी आ रहा है तब तक हम पिठी के लिए आटा लगा लेते हैं। तो मैंने दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है, एक चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है, दो चम्मच देसी घी और आधा टीस्पून इसमें लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और अगर आप चाहते हैं कि पिट्ठियों का कलर थोड़ा सा अच्छा आए तो आप इसमें दो पिंच हल्दी भी डाल सकते हैं। और इसमें पानी डाल के इसका हम अच्छा सा आटा लगाएंगे, जैसे पूड़ी के लिए आटा लगाते हैं ठीक उसी तरीके से इसका आटा लगा लें, ना बहुत ज़्यादा सख्त ना बहुत ज़्यादा मुलायम। अगर आटा गीला हो गया तो पिट्ठी बनाने में बहुत परेशानी होती है, तो इसलिए आटा को गीला ना लगाएं, ठीक पूड़ी के आटे की तरह लगाएं। तो आटे को मैंने अच्छे से गूँथ लिया है। अब इसको ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि आटा अच्छे से फूल जाए। 10 मिनट इसको ढके हुए हो गया है, आटा बहुत अच्छे से फूल गया है। तो इसके जितने भी आटे हैं इसके हम दो भाग में करेंगे और इसके एक भाग से हम बहुत बड़ा रोटी की तरह, रोटी से डबल ट्रिपल हम बेलेंगे। तो आप चाहें तो स्लैब पे भी बेल सकते हैं या अगर चकला बड़ा है तो उस पर भी बेल सकते हैं, पर मैं इसको चॉपिंग बोर्ड पे बेल रही हूँ क्योंकि ये रोटी की तरह बड़ा बेलना है। तो थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हुए देखिए इस तरीके से आप रोटी बेल लें। तो मैंने इसको रोटी से डबल ट्रिपल बड़ा बेलें। तो इस तरीके से मैंने बेल लिया है और अब आप इसकी थिकनेस देख लीजिए, ना ये बहुत ज़्यादा मोटा है ना बहुत ज़्यादा पतला, बस रोटी से थोड़ा सा मोटा रखें, बहुत ज़्यादा मोटा भी ना रखें और बहुत ज़्यादा पतला भी ना रखें। तो इस तरीके का आप कोई भी चौड़े मुंह वाला ग्लास ले लें या कटोरी ले लें और उस इसे आसानी से इसमें से छोटी-छोटी पूड़ियाँ काट लें। तो इससे बहुत जल्दी पूड़ियाँ बन भी जाती हैं, एक बार में कम से कम आठ नौ पूड़ियाँ कट जाती हैं। और एक्स्ट्रा जो आटा है उसको हटा दें। तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये पिट्ठियाँ कैसे बनती हैं। आप एक पूड़ी को हाथ में ले लें और इस तरीके से इसको दोनों साइड से फोल्ड कर दें। तो देखिए ये पिट्ठी बन के तैयार है और जो इसके तीनों होल है इसी में से दाल अंदर तक जाके ये पकती है और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में जब ये बन जाता है तो। तो एक पिट्ठी मैं आपको और बना के दिखा रही हूँ, बहुत इजी तरीके से ये बनता है। बस दोनों उंगलियों से इसको ऐसे मोड़ ले और इसका दूसरा जो भाग है ऐसे लेके बीच में इसको दबा दें। बीच में इसको थोड़ा तेज़ी से दबाएं, नहीं तो ये दाल में जाके खुल जाएगा। तो ऐसे देखिए जितने मैंने पूड़ियाँ बनाई थी उनकी मैंने पिट्ठियाँ बना ली हैं और ठीक इसी तरीके से हम सारी जो पिट्ठियाँ हैं इनको तैयार कर लेंगे। जो बचा हुआ एक्स्ट्रा आटा है उसको भी हम इसी में डालते जाएंगे और इसकी अच्छे से ऐसे लोई बनाते जाएंगे। बड़ा सा रोटी बेल लेंगे ग्लास से काट के और ठीक इसी तरीके से इसकी सारी पिट्ठियाँ बना लेंगे। तो देखिए सारी पिट्ठियों को मैंने बना लिया है। दाल में भी दो सीटी आ गया है। मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और कुकर को ठंडा होने दें। तब तक इसका हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैंने एक पैन रखा है गैस पे और इसमें मैंने दो से तीन चम्मच तेल डाला है। तेल गर्म हो जाए तो इसमें एक चम्मच जीरा डाल दें। दो हरी मिर्च को मैंने बारीक बारीक काट के डाला है। डेढ़ इंच अदरक को ग्रेट करके डाला है। दो से तीन सूखी लाल मिर्च डालेंगे और ये हरा लहसुन है तो इसमें हरे लहसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालें और अगर आपके पास नहीं है तो 10 से 15 लहसुन को छील के अच्छे से दरदरा कूट लें या फिर उसको दरदरा पीस लें और उसको इसमें डाल दें। दो ही मैंने मीडियम साइज़ के प्याज को भी बारीक बारीक काट लिया है, इसको भी इसमें डाल देंगे और डाल के इसको दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि प्याज और लहसुन का जो पत्ता है वो अच्छे से भून जाए। तो जो हरा लहसुन होता है इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, अगर आपको मिले तो आप इसे ज़रूर डालें। और देखिए दो तीन मिनट इसको भूनते हुए हो गया है। तो अब इसमें टमाटर डालेंगे। तो दो मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर को बिल्कुल बारीक बारीक काट के डाला है और इसी के साथ इसमें नमक डाल देंगे ताकि टमाटर जो है वो अच्छे से गल जाए। तो नमक डालते समय आप ध्यान दें कि आटे में भी मैंने नमक डाला है, दाल में भी नमक डाला है और अभी भी एक चम्मच नमक डाला है। तो आप पिट्ठी को चख लें, उसके बाद अगर कम लगे तो और नमक डालें, वरना ना डालें।
दो तीन मिनट इसको और भून लें ताकि प्याज टमाटर अच्छे से गल जाए। और देखिए प्याज टमाटर जो है वो अच्छे से गल गया है तो थोड़ा सा इसमें मैं मसाला डाल रही हूँ। तो एक चम्मच मैंने जीरे का पाउडर डाला है, आधा टी स्पून इसमें धनिए का पाउडर डाला है और आधा टी स्पून ही लाल मिर्च का पाउडर। और इसमें कोई मसाला नहीं डालेंगे और बहुत ज़्यादा इसमें मसाला भी नहीं डलता है। इसको भी एक मिनट के लिए भून लेंगे। और कुकर भी ठंडा हो गया है तो देखिए दाल जो है बिल्कुल इस तरीके का पकना चाहिए। मैं मिक्स करके भी दिखा रही हूँ कि हल्का हल्का जो दाल है वो मतलब साबुत है, वरना पूरा दाल गल चुका है। दाल को भी इसमें डाल देंगे। डालने के बाद इसमें मैं दो से तीन ग्लास पानी और डाल रही हूँ, क्योंकि इसमें पिट्ठियों को पकाएँगे तो दो तीन ग्लास पानी इसमें और डाल दें। इसका जो थिकनेस है वो इस तरीके का रखें, क्योंकि जैसे जैसे इसमें पिट्ठियाँ पकती हैं ये दाल गाढ़ा होने लगता है। जब इसमें एक उबाल आ जाए तब इसमें पिट्ठियाँ डालेंगे। तो इसमें एक उबाल आ गया है तो अब इसमें हम इन पिट्ठियों को डाल देंगे। तो एक एक करके पिट्ठियाँ डालें और इसमें उबाल आते रहना चाहिए। गैस की फ्लेम को कम करके ना डालें और सारी पिट्ठियों को इसमें डाल दें। डालते के साथ इसको तुरंत ना चलाएँ, नहीं तो ये टूटने लगेंगी। चाहे तो आप इसको हल्का सा हिला दें ताकि ये जो पिट्ठियाँ हैं ये अच्छे से दाल में डूब जाएँ। और इसको ढक के दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने दें। बहुत हाई फ्लेम पे भी इसको ना पकाएँ, वरना पिट्ठी कच्ची रह जाएगी। मीडियम फ्लेम पे इसको पकाएँ। और देखिए दो तीन मिनट इसको पकते हुए हो गया है, पिट्ठियाँ अपने आप ही ऊपर आ जाती हैं और इनको मतलब चलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, ये अपने आप ही जो है पकने लगती हैं। जैसे जैसे ये ऊपर दाल में अपने आप ही तैरने लगती हैं। तो ये साइज़ में भी देखिए जस्ट डबल हो गई हैं और बहुत ही अच्छा इसमें पक के लगता है ये। तो इनको मीडियम फ्लेम पे हम पकने देंगे कम से कम पंद्रह मिनट तक। और जब तक ये पक रहा है तब तक हम चोखा बना लेते हैं, क्योंकि ये दाल की पिट्ठी जो है वो चोखे के साथ बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो मैंने एक ये टमाटर को उबाल लिया है और दो आलू को भी उबाल लिया है। टमाटर को अच्छे से छिलका उतार के इसको अच्छे से मैश कर लेंगे और आलू को भी इसमें अच्छे से मसल लेंगे। दोनों को मैंने एक साथ मसल लिया है। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, ढेर सारा हरा धनिया डाल देंगे। दो हरी मिर्च को मैंने बारीक काट के डाला है और ये थोड़े से हरे लहसुन के पत्ते हैं। अगर हरा लहसुन आपको कभी भी मिले तो आप इस तरीके से चोखे में डाल के ज़रूर बनाएं, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इस चोखे को आप सिंपल दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं, ये इतना टेस्टी लगता है खाने में। इसी के साथ मैंने दो चम्मच इसमें सरसों का तेल डाला है, तो सरसों का तेल का फ्लेवर इसमें बहुत ही अमेजिंग लगता है। ये चोखा बन के तैयार है और कभी भी वहाँ पे दाल की दुल्हिया बनाई जाती है तो उसके साथ यही चोखा बनाया जाता है खाने के लिए। बहुत ही टेस्टी ये चोखा बनता है। तो इसको भी अब हम साइड में रख देते हैं और देखिए पंद्रह मिनट इसको पकते हुए हो गया है। बीच-बीच में मैंने इसको एक दो बार चला भी दिया था। और गैस की फ्लेम को अब बंद कर देंगे। इसमें डालेंगे आधा टीस्पून गरम मसाला और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे।
डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये दाल की दुल्हिया बन के तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। जब कभी आपको हल्का कुछ खाने का मन करे तो आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और सभी को बहुत पसंद आता है। और जैसे जैसे ये पकने लगता है, इसका साइज़ बिल्कुल डबल हो जाता है और पिट्ठियों के अंदर तक दाल, मसाले जो भी फ्लेवर होता है वो बहुत अंदर तक जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो आप इसको ठंडा ठंडा सर्व ना करें। जब भी आप दाल की पिट्ठी बनाएं, इसको तुरंत बनाएं और तुरंत गर्मा गर्म खाएं। तो मैंने इसको चोखे के साथ और मिर्च का भरवा अचार है इस, इसके साथ और इसके ऊपर डाल दे देसी घी और उसके बाद आप गरम गरम इन पिट्ठियों को खाएं। बहुत ही टेस्टी ये पिट्ठी लगती है खाने में। एक बार आपने इस पिट्ठी को बना के खा लिया तो आप एक्स्ट्रा दाल बना के रखेंगे इन पिट्ठियों को बनाने के लिए। तो कभी भी आपके यहाँ दाल अगर सुबह की दाल बच जाती है तो आप उसमें भी इन पिट्ठियों को बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है ये। तो एक बार आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें, ये आपको भी बहुत पसंद आएगा।